कोट को कौन धमका रहा है किसके समर्थक सोशल मीडिया पर जजों के बारे में अभध्र टिपणिया कर रहे हैं कानून मंतری री ट्वीट कर देते हैं कि सुप्रीम कोट ने समविधान को हाइजेक कर लिया है हर्याणा के मुख्यमंतری मनुहरलाल खटर बयान दे देते हैं कि एक जज का माथा ठीक कर देंगे क्या मुख्यमंतری जज को नहीं धमका रहे थे राहुल गांधी के साथ उनकी पार्टी के नेताओं का हुजूम सूरत कोट क्या पहुँचा बीजेपी ये मुद्धा बनाने लग गई कि राहुल गांधी कोट को डरा धमकार हैं क्या कानून मंत्री हरियाना के मुख्य मंत्री का ये बयान सुनना चाहेंगे जिसमें वे एक जज का नाम तो नहीं लेते हैं मगर उनकी मानसिक शमता पर सवाल उठाते हैं और ठीक कर देने की बात करते हैं राहूल गांधी विपक्ष के नेता है मगर यहां तो मुख्यमंतरी कहते हुए सुने जा सकते हैं कि एक जज हैं उसके माथे में गडबड है तो ठीक करेंगे उसको मुख्यमंत्री जज को ही ठीक करने की बात कर रहे हैं और 24 घंटे बीच जाने के बाद भी कानून मंत्री किरेंड रिजीजु का कोई बयान नहीं आता है क्या उनके अनुसार ये डराना या धमकाना नहीं था भीवानी में मुख्यमंत्री से पत्रकारों ने नौकरियों पर स्टे को लेकर सवाल पूछा तो मुख्यमंत्री कह गए कि एक जज हैं उसके माथे में कुछ गडबड है तो ठीक करेंगे उसको कोट को कौन धमका रहा है कौन इस्तेमाल कर रहा है ये सब के सामने हैं आप नाम नहीं ले सकते हैं मगर समझ तो सकते ही हैं पिछले दिनों जब चीफ जस्टिस ने कहा कि सोशल मीडिया में दबाव के डर से काबिल जज भी जमानत नहीं दे पा रहे हैं हेट स्पीच देने समय पर कारवाई नहीं हो रही है अगर एक्षन ही नहीं लेना है तो राजी की जरूरत ही क्या रह गई है इस टिपणी के बाद सोशल मीडिया पर अभधर टिपणियां होने लगी जजों के बारे में ये लोग कौन हैं कानून मंत्री पता करना चाहें तो जादा वक्त नहीं लगेगा लेकिन मुद्दा बना रहे हैं कि राहूल गांधी कोट को डराATHER द्धमका रहे हैं कॉंग्रेस नेतारंटीब सुरुचेवाला ने कहा कि मुख्यमंत्री खटर को माफी मांगनी चाहिए तो क्या मुख्यमंत्री ने अपने इस बयान के लिए माफी मांगी है मुख्यमंत्री ने अपना बयान वापस तो लिया है और खेद जताया है दिल्ली की एक अदालत के भीतर कनहिया के साथ मार पिट हुई क्या कानून मंत्री बताएंगे कि उस मामले में क्या हुआ, कौन डरा रहा था, धमका रहा था, मुद्दे को हलका बनाया जा रहा है ताकि जमीनी मुद्दों की बात न हो सूरत कोट में आज रहुल गांधी ने अपील डायर कर दी, उन्हें 27 जमानत मिल गई है और 2 साल की सजा पर रोक भी लग गई है, तो क्या उनकी सदसिता अब बहाल होगी, सजा पर अगली तारीक को सुनवाई होगी, उसके पहले कॉंग्रेस के कई बड़े नेता सूरत पहु कोंग्रेस के श्री निवास बीवी ने एक पुराना वीडियो ट्वीट कर दिया, जिसमें दिवंगत अरुन जेटिली जब अर्विंद केजरीवाल के खिलाब मानहानी का मुकदमा करने पहुंचे थे, तब मोदी सरकार के कई मंत्री और बीजेपी के नेता पटियाला कोट गए थे, यह 2015 की बात है, लेकिन आज कॉंग्रेस के निताओं का हुजूम सूरत कोट पहुंचा, तो बीजेपी ने मुद्दा बनाना शुरू कर दिया कि कोट को डराने धंकाने गए हैं और ड्रामा करने गए हैं, कॉंग्रेस ने पूछ दिया कि 2015 में क्या मंत्रियों को ल उसके पर अपील दाखल की गई, अपील के साथ में दो और एप्लिकेशन भी दाखल की गई, एक एप्लिकेशन थी जो सजा मुकूफ भी दूसरी एप्लिकेशन थी जो दोसित किया गया है, उसको मुकूफ करने के लिए थी, मतलब suspension of sentence and suspension of conviction की दो एप्लिकेशन साथ-साथ अपील के साथ रखी गई थी और जो साल की अपील सजा और जो कन्विक्षन वाले अपील होती है और सेंटर्स सस्पेंड होता है जमानत दी जाती है वह आज हो गिया और जो होना था को कर देगा अभी जो इस केस में राहूल जी कनविक्ट है और वो कनविक्शन के वज़ा से राहूल जी का जो सांसद पद है इसको टैरा गया है उसके पर स्टे लाने के लिए application for conviction stay of conviction मतलब दोसित जाहर किया गया उसके पर स्टे लाइने के लिए एप्रिकेशन की गई है उसका एक्सपार्टी एक तरफा सुनावनी नहीं हो सब्सक्राइब नामदार कोट ने नोटिस किया और उसको सुचित किया गया है कि आप दस तारिख तक आपको जो भी जवाब देना है जो अब्जेक्शन लेना है जो हलक नमा डालना है जो आप करना है वो दस तारिख के पहले कर दो तीरह तारिख को राहूल जी का कन्विक्षन को सस्पेंड करना है कि नहीं है जाँ और और उसके पर सुनमाई होगी के अरुषे पर बता दें कि 2015 में अरोणन अरुंजेटली से माफी मांग ली थी उसके तुरंत बाद अरुंजेटली ने मुकदमा वापस ले लिया लेकिन जब बीजेपी राहुल गांधी पर कोट को धमकाने का आरोप लगा रही है तब इस अतीत को क्यों नहीं देखना चाहती अतीत नहीं दिखाई दे रहा तो कम से का मनुहरलाल खटर के इस बयान को ही देख लेती जो जादा पुराना नहीं है कि जज का माथा खराब है उसे ठीक कर देंगे क्या प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस बयान पर कोई एक्षन तभी नहीं ले सकते थे जब दिया गया अजीब अजीब दलीले दी जा रही है जब तक राहुल गांधी ने अपील नहीं की थी तब ग्रिम मंत्री ने कहा कि उन्हें अहंकार हो गया है इसलिए उपरी अदालत में अपील नहीं कर रहे है अब जब सूरत के सत्र नयायालय में अपील के लिए रवाना हुए तो कानून मंत्री ने कह दिया जब सजा हो अदालत जाना, अदालत को धमकाना है, घेराव करना है, कानून मंत्री चाहें तो अपने ही कुछ बयान देख सकते हैं, फिर उस पर विचार कर सकते हैं कि ये धमकाना था या समझाना था। क्या किरन डिजीजू को ये खबर याद है, जब उन्होंने रिटायर्ट जजों के बयान को रीट्वीट कर दिया, कि सुप्रीम कोट ने सम्विधान को हाईजेक कर लिया है। कि सरकार की आलोचना करना देश विरोधी काम नहीं है, ये बताना पड़ता है। क्या कानून मंत्री ने अपना बयान वापस लेकर कोई उधारन पेश किया। और घेराव करना है। आज मीडिया के माध्यम से पता चला है और कल से ये न्यूस चल भी रहा है कि राहूल गांधी, उनके परिवार के लोग और कुछ मुख्य मंत्री जैसे अशोक गहलोत, बुपेश बगेल जी, उनके परिवार से प्रियंका वाडरा, ये सारे लोग आज सूरत जा रहे हैं। रहूल गांधी के साथ और वहाँ पर अपील करने के नाम पर हुड़दंग करने वाले हैं। रस्ता रोको, नौटंकी करो, इस प्रकार का एक माहोल गुजरात में कॉंग्रेस पार्टी और रहूल गांधी जी का परिवार बनाने वाला है। पर रहूल की सदसिता रद कर दी गई। पचीस जनवरी को केरल हाई कोट का फैसला आता है। और तीस मार्च को सदसिता बहाल होती है। दो महिने से अधिक समय लग गए। बीजेपी कानून की बात करती है तो बताए कि कानून का ये कौन सा तरीका है कि जब मामला सुप्रीम कोट में सुना जाने वाला था तब उसके ठीक पहले मुहम्मद फैजल की सदसिता बहाल कर दी जाती है। इस देरी के कारण मुहम्मद फैजल बजट सत्र में हिस्सा नहीं ले सके होंगे। ये और बात है कि 45 लाग करोड रुपे का बजट बिना चर्चा के पास हो गया। बीजेपी क्यों बोले जा रही है कि राहुल को अपील करनी चाहिए राहुल को माफी मांग लेनी चाहिए वह ये क्यों नहीं बता रही है कि फैसला आने के दो महिने बाद तक मुहम्मद फैजल की सदसिता बहाल क्यों नहीं की गई और फैसला आने के दिन से ही राहुल की सदसिता क्यों रद कर दी गई। मंतरी भी सूरत पहुंचे बीजेपी के विधायक पुरुनेश मोदी के वकील भी सूरत के सेशन कोर्ट में बहस के लिए तयार थे राहुल ने कभी नहीं कहा कि अपील नहीं करेंगे इसके बाद भी बीजेपी ने इसे मुद्दा बनाया कि राहुल गांधी अपील क्यों कर रहे हैं अहंकारी हो गए हैं तो आज उन्होंने अपील डायर कर दी कॉंग्रेस के मीडिया प्रमूप जैराम रमेश का एक ट्वीट आता है वे कुछ कारेकरताओं के हिरासत में लिए जाने की तस्वीर शेयर करते हैं कहते हैं कि गुजरात की भाजपा सरकार ने कॉंग कॉंग्रेस इन सब हरकतों की निंदा करती है और कारेकरताओं की रहाई की मांग करती हैं लोग सभा में संसद सदस्यों के मकानों को देखने वाली हाउस कमिटी के अध्यक्ष हैं सी आर पार्टिल बीजेपी के ही सांसद हैं और नवसारी से सांसद हैं उन्होंने नोटिस चारी किया था कि राहुल गांधी तुगलक ले निस्थित अपने घर खाली कर दें राहुल ने अपने जबाब में यही कहा कि नोटिस का पालन किया जाएगा इसके बाद कॉंग्रेस के नेता भी ट्वीट करने लगे सुप्रीम कोट में 36 गड के एडिशनल एड़ोकेट जेन सांसद नहीं है फिर भी इनके पास सरकारी मकान है लालकृष्ण अड़वानी के मामले में हम पुरानी रिपोर्ट देख रहे थे वायर की रिपोर्ट है कि जुलाई 2020 में जब प्रियंका गांधी से सुरक्षा हटा ली गई तब उनसे सरकारी बंगला खाली करने को कहा गया था जहां वे 1997 से रह रही थी उस समय एक स्पष्टी करन आया था कि लालकृष्ण अड़वानी आजीवन रह सकते हैं मुरली मनुहर जोशी और लालकृष्ण अड़वानी 2019 से सांसद नहीं हैं तो राहुल गांधी की सदसिता जाने से जुड़ा हुआ मामला आजम खान के म मुख्यमंतरी बनने के बाद उन पर 80 से अधिक मुकदमे दायर कर दिये गए कई साल पुराने केस को निकाल कर कोट के सामने लाया गया और मानहानी का केस बनाया गया उसमें भी दो साल की सजा हो गई है इस केस में उन्हें जमानत मिली है 2019 के एक भाशन को निकाल कर हेट पीच के मामले में तीन साल की सजा दी गई जिससे वे चुनाओ लड़ने के लिए आयोग्य हो गए 2014 में जब आजम खान मंत्री थे तब अपने सरकारी लेटर पैड पर आरेसस बीजेपी और मौलाना सेद कल्ब जबाद नकवी के बारे में पत्र लिग गए जो राश्ट्रिया अखबारों में छप गया और नीज चैनलों ने चला दिया 2019 में इस पर अलामा जमीर नकवी नाम के व्यक्ति ने केस कर दिया आरोप लगा कि आजम खान ने राश्ट्रिया स्वेम सेवक संग और बीजेपी की मानहानी की है यह केस पत्र लिखने के पांच साल बाद डायर हुआ और दो महिने तक जुडिशल मजिस्ट्रेट के यहां लंबित रहा फिर इसे सांसदों और विधायकों के लिए बनी विशेश अदालत में भेज दिया गया मार्च 2022 में मानहानी के केस में आजम खान को जमानत मिल गई बीजेपी ने कॉंग्रेस फाइल्स के नाम से एक वीडियो रिपोर्ट जारी किया है इसमें कॉंग्रेस के 70 साल के भरस्टाचारों का हिसाब बताया गया है मगर कॉंग्रेस तो 70 साल सत्ता में रही नहीं 15 साल से जादा तो अकेले बीजेपी के हो चुके होंगे बाकी दूसरे दलों की सरकारे भी हैं अब अगर अपना वाला भी हिसाब जोड लिया हो तो अलग बाद क्या ये वीडि आनी की हाइफा पोर्ट कमपनी में भारत में तैनात रह चुके इसराइल के पुर्वर राजदूत को कारेकारी निदेशक बनाया गया है इस खबर को आप कैसे समझेंगे समझते रहे बहुत सी ऐसी चीजे हो रही हैं जिने समझने समझाने का वक्त नहीं लेकिन इस तरह के बयानों को ऐसे तान दिया जाता है जैसे यही सवाल सबसे जरूरी है उसमें भी जो मूल सवाल है उसका कभी जवाब नहीं आता है बीजे पी ने जो कॉंगरेस फाइल्स बनाई है उसमें दावा किया है कि कॉंगरेस शासनकाल में कोईला खदानों को लेकर घुटाले लेकिन बीजेपी ने अलजजीरा में छपी से रिपोर्ट पर कुछ भी नहीं कहा कम सकम कुछ तो कह देती हमने एक मार्च के इस वीडियो में अलजजीरा की इस खबर के बारे में बताया था तब हमने प्रतिकात्मक रूप से इस वीडियो का इस्तमाल करते हुए कहा था कि रिपोर्टर्स कलेक्टिव के पत्रकार श्री गिरिजेश जलिहल और कुमार संभव की रिपोर्ट बड़े सवाल खड़े कर रही है इस रिपोर्ट में बताया गया है कि 2014 में सुप्रीम कोट ने 204 कोईला खड़ानों को निरस कर दिया ये सभी 1993 से लेकर 2010 के बीच आवंटित किये गए थे हो ये रह था कि राज्य सरकार की कमपनियों को खड़ान मिलता था और वो कमपनिया प्राइवेट कमपनियों को गुप्त ठेके के आधार पर सौप दिया करती थी मुनाफ़ा प्राइवेट कमपनियों की जेब में जा रहा था इस कड़ी में 2008 में एक कॉंट्रेक्ट अदानी समू को दे दिया गया मगर अदानी समू का काम चलता रहे इसके लिए मोधी सरकार नियमों में एक अपवाद के सहारे छूट देती है Reporters collective ने लिखा है कि उस ख़दान से अदानी समू आज तक 80 million ton koila निकाल चुका है Reporters ने कई दस्तावेज भी खंगाले उन्हें इस सवाल का जवाब नहीं मिला कि सरकार ने अकेले अदानी समू के लिए यच्छूट क्यों दी BJP को Congress Files में इस बात का जवाब दे देना चाहिए था नरेंद्र मुदी की सरकार सत्ता में 10 साल पूरे करने जा रही है कम से कम 2G मामले में जो भरष्टाचार हुआ उसी का पैसा वापस आ जाता और सजा मिल जाती जिन्होंने 00 लगा कर रिपोर्ट दी उस विनोध राय से BJP पूछ लेती कि बाकी के 0 कहा चले गए 66 करोड से अधिक भारतियों का डेटा चोरी हो गया है उनके बैंक डिटेल से लेकर उपभोग के आकड़े उडा लिये गये हैं जनता को अब वापस मुद्दों पर लाना संभव नहीं है बाईजू और वेदान्तू के 18 लाग चात्रों का डेटा उडा लिया गया है एप से टैक्सी का इस्तमाल करने वाले करीब पौने 2 लाग सदिक लोगों के रेकॉर्ड उडा लिये गये हैं 6 महानगरों के 4 लाग करमचारियों का डेटा चोरी हुआ है यही नहीं तेलंगाना की साइबराबाद पुलिस ने पाया है कि GST और PAN नमबर का भी डेटा चोरी हुआ है YouTube, PTM, Phone Pay, Big Basket, Book My Show का डेटा चोरी हुआ है Bank, BMA, सब का डेटा उडाया गया है आपकी कौन सी जानकारी अब किसके पास चली गई है मालूम नहीं मगर देश ने तै कर लिया है देखना ही नहीं है देश का एक हिस्सा दंगों की आग में जुलसा दिया गया है बहस और बयानों से जिनके घर जले हैं उन्हीं को दंगाई साबित किया जा रहा है एक देश और है जो इन सबसे दूर शाम को IPL देख रहा है जियो कंपनी ने प्रेस रिलीज जारी की है कि जियो सिनेमा पर टाटा IPL को 147 करोड वीडियो व्यूज मिले हैं औसतन हर मैच को हर दर्शक ने 57 मिनट देखा है इससे पता चलता है कि समाज ने अपनी प्रात्मिक्ताएं तै कर ली हैं बदल ली हैं नमस्कार मैं रविश कुमार